नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका mission UPSC में। फैक्ट फॉर Prelims में आज हम 7 जुलाई के करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे, जो Prelims के हिसाब से तो इंपॉर्टेंट होंगे ही और डिफरेंट एग्जाम्स के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। फर्स्ट न्यूज़ है इंतज़ार आपका। ये क्या है? मध्य प्रदेश का एक सोशल मीडिया कैंपेन है टूरिज्म को बढ़ाने के लिए। कोविड नाइन्टीन की वजह से जो टूरिज्म मार्केट है, टूरिज्म इंडस्ट्री है, उसको बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुआ है। तो फिर से एक कॉन्फिडेंस जो ट्रैवलर्स हैं, टूरिस्ट हैं, उनमें बनाने के लिए इस प्रोग्राम को चलाया जा रहा है, जिसमें ट्रैवल सेफ्टी दी जाएगी और स्टे अच्छे से दिया जाएगा और कोविड नाइन्टीन की जो प्रिकॉशंस हैं उनको भी मद्देनज़र रखा जाएगा। ठीक है, तो मध्य प्रदेश टूरिज्म ने इसको स्टार्ट करा है। मध्य प्रदेश टूरिज्म को विनर का अवार्ड भी मिल चुका है लगातार तीन साल, 2015, 2016 एंड 2017 में दोस्तों। ठीक है, टूरिज्म से स्टेट के अंदर बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट होता है। जैसे जब टूरिस्ट जाएगा तो होटल इंडस्ट्री चलेगी। दूसरा, ये जो ऑटो रिक्शा, अ, लोग हैं इनकी पैसे मिलेंगे इनको, क्योंकि टूरिस्ट जाएगा तो किसी चीज़ से तो जाएगा ना घूमने के लिए। फिर रेस्टोरेंट्स चलेंगे और जो शॉपिंग्स एरिया होते हैं, मॉल्स, छोटे मार्केट्स, और किसी किसी डिस्ट्रिक्ट में तो कोई चीज़ बहुत फेमस होती है तो उसका उत्पादन बढ़ता है और उसकी से-, सेल बढ़ती है। तो इस वजह से, अ, एम्प्लॉयमेंट बहुत जनरेट होता है दोस्तों। और मध्य प्रदेश ने होम डिलीवरी स्टार्ट कर दी है क-, कोविड नाइन्टीन की वजह से दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट न्यूज़ है एनएचएआई ने क्या करा है कि national highway authority of India ने, जो ministry of road transport and highways में आती है, उसने क्या करा है कि जो रोड्स हैं अब उनको रैंकिंग देना शुरू करेगी उनकी क्वालिटी के बेस पे। कैसे रैंकिंग दिए जाएंगे कि हाईवे एफिशिएंसी कितनी है, हाईवे सेफ्टी और यूजर सर्विस। ठीक है, ये पैरामीटर देखे जाएंगे, जिससे क्या होगा, जो खराब रोड्स होंगी, जिनकी रैंकिंग बहुत नीचे होगी, तो उनकी क्वालिटी को इंक्रीज करा जाएगा, जिससे जो सोसाइटी में पीपल्स हैं जो उस रोड पे ट्रैवल करते हैं उनको कोई, अ, दुविधा ना हो दोस्तों। ठीक है, तो एनएचआई ने इस बात को रखा है। तो इंपॉर्टेंट पैरामीटर कौन-कौन से हैं, देखा जाएगा कि टोल प्लाजा पे कितनी, अ, कितने अच्छे से बने हुए हैं टोल प्लाजा, रोड साइनेज कितने अच्छे से हैं कि किधर मुड़ना है, किस हिसाब से डायरेक्शन जो बोर्ड्स लगे होते हैं वो, रोड्स की मार्किंग कि मतलब जो डिवाइडर्स होते हैं बीच में वो ठीक से हैं, मतलब हर चीज़ को इसमें देखा जाएगा कि इंसिडेंट रेस्पॉन्स टाइम कितना है, कि मतलब अगर वहाँ पे कोई एक्सीडेंट हो जाता है या कुछ हो जाता है तो उस, उस दौर में अगर पुलिस को बुलाना है, किसी, अ, बन-, इंसान को बुलाना है तो कितनी देर में वो जना पहुंच जाता है। ठीक है, ट्रैफिक कैसे मैनेजमेंट हो रहा है, बैरियर किस हिसाब से है और स्ट्रक्चर कित-, कैसा है, उस रोड की क्लीननेस कितनी है, तो ये सब चीज़ें इसमें देखी जाएंगी। फिर उस हिसाब से उनको स्कोर दिया जाएगा और जिसका स्कोर कम आएगा उसको फिर उस पर ऑपरेशंस चलाए जाएंगे जिससे वो बेटर सेफ्टी और एक्सपीरियंस अच्छा हो लोगों का इंप्रूव करा जा सके। ठीक है, नेक्स्ट न्यूज़ है, इंडियन railway ने डिसाइड किया है कि 2030 तक हम नेट ज़ीरो मतलब कार्बन एमिशन जो है उसको ज़ीरो कर देंगे। कैसे, देखते हैं। क्योंकि दोस्तों हमको पॉल्यूशन फ्री कंट्री बनानी पड़ेगी, एनवायरनमेंट बनाना पड़ेगा, वर्ल्ड बनाना पड़ेगा, जिससे सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो पाए, आने वाली जो पीढ़ियां हैं उनकी वो अच्छे से रह पाएँ दोस्तों। तो इसमें क्या है, एक मिशन मोड में काम करा जा रहा है इंडियन railway के द्वारा, जिसमें नेट जीरो मतलब कार्बन एमिशन जो है ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क का उसको जीरो लाया जाएगा 2030 तक। एक पायलट प्रोजेक्ट, पायलट प्रोजेक्ट का क्या मतलब होता है कि चेक करा जा रहा है, ट्रायल बेस कह सकते हो आप कि ट्रायल हो रहा है अभी कहाँ पे, बीना में, ठीक है, ट्रायल हो रहा है इस चीज का और इसको भी ऑपरेशनलाइज जल्दी कर दिया जाएगा। ये किसके तहत करा जा रहा है, ये आत्मनिर्भर भारत के तहत करा जा रहा है और इंडियन railway ने सोलर एनर्जी के द्वारा इस चीज को करा जाएगा, जिसका ग्रीन मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन इसका एक तरीके से थीम होगी दोस्तों। नेक्स्ट न्यूज है, वर्ल्ड बैंक ने और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 750 डॉलर्स मिलियन डॉलर्स का एक एग्रीमेंट करा है जो हमें एमएसएमई को आगे बढ़ाने में सहायता देगा। दोस्तों कोविड नाइन्टीन की वजह से जो छोटे उद्योग थे, छोटे मध्यम और लुगम उद्योग जो थे, माइक्रो मीडियम और स्मॉल एंटरप्राइजेस जो थे, वो बंद हो चुके थे क्योंकि वर्कर ट्रांस वर्कर वर्कर माइग्रेट कर गए थे एंड फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ गई थी और बहुत सारी सप्लाई नहीं हो रही थी मार्केट से। तो उसको आप कैसे उठा सकते हैं उन मार्केट को पैसा देके कि वो अच्छे से इन्वेस्ट कर सकें। लेकिन क्या हो रहा है, जो बैंक्स हैं वो रुपए नहीं दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि बैंक को अपने रुपए को देने में गारंटी चाहिए। जो गारंटी कौन दे रहा है, गवर्नमेंट दे रही है। मतलब कोई बैंक किसी को लोन देगा तो गारंटी लेगा एमएसएमई से कि भाई आप रिटर्न कर दोगे नहीं दोगे। लेकिन बैंक को लोन देने में प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि बैंक का एनपीए बहुत है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट। तो इस वजह से हमने वर्ल्ड बैंक और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में एग्रीमेंट हुआ है 750 मिलियन डॉलर्स का, जो एमएसएमई को ऊपर उठाने में मदद करेगा। तो इसमें वही बात लिखी गई है, सपोर्ट करा जाएगा, जो फाइनेंस का फ्लो है उसको इंक्रीज करा जाएगा एमएसएमई के अंदर, और कोविड नाइन्टीन की वजह से जो उनको इम्पैक्ट हुआ, इससे क्या होगा, डेढ़ मिलियन जो वायलेबल एमएसएमई है और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन है इसका एमएसएमई का, एमएसएमई में सबसे ज़्यादा लोग काम करते हैं, सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट होता है इसके द्वारा, तो वो बचा रहेगा।
ठीक है, इसमें कहा जाता है कि गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है कि जो नॉन banking फाइनेंशियल कंपनीज और बैंक्स हैं वो, अ, पैसा लेंडिंग देती रहे एमएसएमई को, जिससे वो अपना इन्वेस्ट करते रहें और अपने, अ, जो आपका प्लांट है, जो उनका मैन्युफैक्चरिंग एरिया है, उसको डेवलप करते रहें दोस्तों। वर्ल्ड बैंक ग्रुप, इसके अंदर छह चीजें आती हैं दोस्तों, ठीक है। उसका एक पार्ट है इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन, ठीक है, उसने सपोर्ट कराया एमएसएमई को इस, अ, फाइनेंस के थ्रू दोस्तों, ठीक है। अनलॉकिंग लिक्विडिटी, इसका मतलब यह है कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और RBI के द्वारा अभी, अ, 20 लाख करोड़ का पैकेज जो घोषित, घोषणा करी गई थी गवर्नमेंट के द्वारा, और RBI ने भी रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट को कम करा, जिससे एमएसएमई में, अ, जिससे मार्केट में लिक्विडिटी बढ़ेगी। लिक्विडिटी का मतलब है मार्केट में फ्लो ऑफ मनी इंक्रीज होगा और एमएसएमई अच्छे से इन्वेस्टमेंट कर पाएंगी, ठीक है। क्योंकि जब रेपो रेट कम करती है RBI तो बैंक्स भी थोड़ा बहुत अपना कम करते हैं, वो पूरा डिसाइडेबल होता है बैंक के द्वारा दोस्तों। इसमें यही कहा गया है कि जो एमएसएमई सेक्टर है उसको बिना कोई रिस्क के सोचे कि आपको रिस्क होगा एन एनबीएफसी को नहीं, आप उनको लेंड कर सकते हैं, गवर्नमेंट उसकी गारंटी लेगी क्रे-, क्रेडिट गारंटीज के द्वारा दोस्तों, ठीक है। Strengthening NBFC and, uh, small finance bank. अब क्या होगा, ये जो पैसा है ये डायरेक्ट तो एमएसएमई को दिया नहीं जाएगा, ये इनके थ्रू दिया जाएगा, एनबीएफसी और, अ, स्मॉल फाइनेंस बैंक के थ्रू ये इनको लैंड करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो ये कब लैंड कर पाएंगे पैसा एमएसएमई को, जब इन पे खूब सारा अमाउंट होगा तभी ये आगे की तरफ दे पाएंगे, इससे एमएसएमई को फायदा होगा दोस्तों, ठीक है। फाइनेंशियल इनोवेशन में बात कही गई है कि 8% जो एमएसएमई है वो फॉर्मल क्रेडिट चैनल के थ्रू अपना पैसा लेती हैं, और एक इंसेंटिवाइज और मेन स्ट्रीम प्रोग्राम चल रहा है जिससे हम फाइनेंशियली और डिजिटली एमएसएमई को लैंडिंग कर पाएं और पेमेंट कर पाएं, क्योंकि मिडिल मैन के द्वारा क्या होता है ना, करप्शन इंक्रीज होता है, इसलिए हमें हर चीज डिजिटलाइजेशन पे काम करना पड़ेगा, डिजिटल प्लेटफॉर्म को तैयार करना पड़ेगा। वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है लेंडर्स के बीच और सप्लायर और बायर्स के बीच, और लो कॉस्ट में भी चीज़ों को दिलवा सकता है दोस्तों। तो ये एमएसएमई से रिलेटेड पूरा आर्टिकल था कि वर्ल्ड बैंक और इंडिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बीच में 750 मिलियन डॉलर्स का एग्रीमेंट हुआ है दोस्तों। नेक्स्ट न्यूज है Asia largest solar plant. Asia का लार्जेस्ट सोलर प्लांट रीवा में खुला है। रीवा कहां पर है? एमपी में। इसको इनॉग्रेट करेंगे प्रधानमंत्री जी। प्राइम मिनिस्टर इनॉग्रेटिंग, इनॉग्रेट किया है 750 मेगावाट का रीवा में अल्ट्रा मेगा सोलर प्लांट, जो गुर तहसील में है, रीवा डिस्ट्रिक्ट के अंदर पड़ता है। रीवा का है मध्य प्रदेश में। ये 1590 एकड़ के लैंड पे बनी हुई है। और दोस्तों ये जॉइंट वेंचर है। जॉइंट वेंचर तब होता है जब बहुत सारे कंपनीज या गवर्नमेंट और कंपनीज मिलके काम करती हैं।
तो solar energy corporation of India, Madhya Pradesh Urja Vikas Nigam limited, इन दोनों के द्वारा बनाया गया है और इसको नाम दिया गया है Rewa ultra mega solar limited. इस ज्वाइंट वेंचर को नाम दिया गया है। इसमें पूरी कॉस्ट 4000 करोड़ की आई है और इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन जो वर्ल्ड बैंक ग्रुप का पार्ट है उसने भी इनको ट्रांजैक्शन एडवाइजर के तौर पे काम करा है दोस्तों। और दिल्ली में, अ, मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन में, अ, कॉर्पोरेशन जो है उसमें 750 मेगावाट जो रीवा के ultra mega solar power project में से बनेगी उसका 24% पावर जनरेट करी जाएगी रीवा में, उसका सप्लाई होगा दिल्ली मेट्रो में दोस्तों। ठीक है, ठीक है, जो वहां पर बनेगी उस 750 मेगावाट उसका 24% दिल्ली मेट्रो के लिए सप्लाई होगा। नेक्स्ट न्यूज है फेसबुक फॉर एजुकेशन। क्योंकि लॉकडाउन की वजह से और कोविड नाइन्टीन की वजह से एजुकेशन जो मेन स्तंभ होता है किसी भी कंट्री का, एजुकेशन और हेल्थ, उसको सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ा। तो सीबीएसई ने एक पार्टनरशिप करी है फेसबुक के साथ। क्या पार्टनरशिप है? फर्स्ट क्या है कि एक करिकुलम बनाया जाएगा जो अच्छे से अप्लाई करा जाएगा। टू फेज में करिकुलम बनेगा। फर्स्ट फेज क्या होगा, जो ट्रेनिंग देगा 10,000 सीबीएसई टीचर्स को, ट्रेनिंग कंडक्ट कराई जाएगी फेसबुक के द्वारा, ठीक है। और इसमें 30,000 स्टूडेंट को सेकंड फेज में पढ़ाया जाएगा टीचर्स के द्वारा और प्रॉपर यूटिलाइजेशन होगा फेसबुक का और, अ, स्टूडियो का, रियलिटी स्टूडियो का, जिससे टीचर्स को ट्रेनिंग दी जाएगी दोस्तों। सेकंड फेसबुक फॉर एजुकेशन, इसमें क्या है सेकंड फेज में कि बिल्डिंग हेल्थ डिजिटल हैबिट्स, कि हमको हैबिट डालनी पड़ेगी डिजिटाइ-, डिजि-, डिजिटलाइजेशन के साथ दोस्तों, क्योंकि आगे का दौर और ज़्यादा कठिन होने वाला है, वो भी डिजिटलाइजेशन में ही जिया जाएगा आने वाले 50-60 साल तक दोस्तों। तो इस वजह से हमको डिजिटल कैपेबिलिटी को बढ़ाना होगा, प्राइवेसी पे काम करना होगा, उसके हिसाब से हमको इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना होगा, सेफ्टी और रिपोर्ट थ्रेट्स और आइडेंटिफाई मिस इन्फॉर्मेशन की कोई गलत अफवाह ना फैले, क्योंकि बहुत तेजी से स्प्रेड होती है सोशल मीडिया के दौर में कोई भी गलत न्यूज़ दोस्तों। तो ये लेक्चर मैं यहीं पे कंक्लूड करता हूं। इसकी जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है दोस्तों, ठीक है। तो thank you, thank you everyone.